इनर्जेटिक रहो और question solve करो कोई दिक्कत आता है तो comment करो और अपनी पढ़ाई अच्छे से बहतर तरीके से करते रहो confident रहो याद चलो यह question करो बिसके लिए इसमें क्या करता है देखो यह करता है कि three photons coming from the excited hydrogen atom अब हम लोगे पास hydrogen hydrogen atom करेंब रहें है और इसमें बहुत सारे इसमें और यह हमारा और इसमें जो चोटे चोटे दन्न नन्ने प्यारे प्यारे अटमस बरे पड़े पड़े हैं तो कहता है qu nickname इक्साइड हाइ्टोर्जन गैस अब इसको हम Melted blog लगा के इसको हीट कर रहे हैं तो यहाँ से चाहता है इसको इतने सारे इतने सारें रहे हैं को स्पर्ट फट्ट बाहर रहे हैं और वह उनट हैं से बाहर रहे हैं अगर मैं इसको बण इनर्जी सप्लाई करता हूं यहां से मैंने इनर्जी सप्लाई किया हीट किया तो यहां से तीन फोटॉंस बाहर आया चलो एक फोटॉंस के इनर्जी कितनी है 12.1 इलेक्टान बोल्ट दूसरे वाले की कितनी है 10.2 इलेक्टान बोल्ट और तीसरे वाले की कितनी है 1.9 निकलते हैं रेडियेशन निकलती है सभी रेडियेशन नहीं निकलती है तो यहां से तीन इसन निकल गई यह 3 फोटों निकल गए सब का मेलिंग यह उसमें सब्सक्राइब नारे हैं रहे हैं थे अधे सब्सक्राइब तो वह उस पुस्में से एंडेट की पॉसिबलीटी है तो बहुत द्युक्राइब और सोचने के लिए हमें समझना पडिएगा एनर्जी लेवल और energy hydrogen की nth orbit में तो hydrogen या hydrogen like के लिए energy जो होती है nth orbit में वो होती है minus 13.6 n square z square electron volt ये होती है energy तो अगर n is equal to 1 में energy देखोगे तो वैसे तो सबको याद होना चाहिए n is equal to 1 में energy कितनी हो जाएगी minus 13.6 electron volt n is equal to 2 में energy कितनी हो जाएगी n is equal to 2 में energy हो जाएगी e2 is equal to minus 3.4 electron volt और n is equal to 3 में energy जो हो जाएगी यहाँ से e n is equal to minus 99 से डिवाइड को minus 1.5 electron volt तो यह जो है वो 3 इस से ज़्यादा भी आम निकाल सकते हो तो यहाँ से यहाँ से 3 आर्बिट की 3 cell की मैंने energy निकाल लिया अब हम सबको पता है पहले से कि photon यह energy level होते हैं ठीक है इस टाइब से तो n is equal to 1 और n is equal to 2 n is equal to 3 n is equal to 4 ठीक है यह 1.5 है और n is equal to 0.85 आता है तो यह जो फर्स्ट यह फर्स्ट फोर्ट है और energy level कम होती ही चले जाती है यह क्या है माइनस 13.6 इलेक्टान बोल्ट माइनस 3.5 यह आप याद कर लो हर क्वेशन में लग यूज होता है तो चलो अगर तीन फोटान आ रहे हैं तो यह की फोटान आते कैसे हैं फोटान बाहर कैसे आते हैं यह जब इलेक्टान इक्साइड होके डिएक्साइड होगा तभी तो फोटान बाहर आते हो तो यहां से इलेक्टान पहले कहां था चलो ग्राउंड इस्टेट मेन था और एक्साइट होके एक एक एटम की बात कर से वेक्ड एफend demo को冷 єमालिया में यहाँ चला गया तो जब वह वापस आएगा डी साइट होगा तो इस प्रॉसेस में एक वेवलेंथ लैमडा निकलेगी एक एटम से लैमडा वन मान लेता हूं तो क्या अब यह दो अब जो यह यहां से जब डी एक्साइट होके वापस आया तो यह जो लैमडा है यह इस पेसल लैमडा यूनिक लैमडा है और उसकी वैलू हम केलकुलेट भी कर लेते हैं और वो इनके बीचे जो एनर्जी का डिफेरेंस है इनके बीचे एनर्जी का डिफेरेंस तो डेल्टा ई इसको माइनस 3.4 और माइनस 13.6 मतलब यह जाएगा प्लस 10.2 इलेक्टान गोल्ट तो यह जो एनर्जी डिफेरेंस है वो इतना मतलब जो रैडियेशन यहां से जो यहां से पड़ा होगा एनर्जी मतलब को मिला कि जो फोटन बाहर आया होगा तो अगर 10.2 इलेक्ट्रान 20.2 नर्जी डिफरेंस का जो फॉर एनर्जी डिफरेंस है इसको एक एटम में एकिस्ट करता होगा तो एक एकिस्ट करता होगा तो इसका जो lambda एक radiation तो आया ही होगा मतलब एक atom में ऐसा possible है फिर से समझो तो energy difference delta is equal to hc upon lambda होता है तो यह जो है एक fixed value आ गई energy difference 10.2 तो यहां से एक fixed value आ गई तो एक lambda तो possible आ गया ने भई एक lambda possible तो यहां से आई गया तो एक lambda अगर यहां से possible आ गया तो वो एक radiation हो गया मतलब 10.2 मतलब electron एक atom में तो यहां से ground से गया था वापस आ गया मतलब एक atom तो possible है चलो दूसरे atom की बात करते हैं क्या दूसरे atom में चलो अगर दूसरे atom में बात करेंगे तो delta e to energy difference देखो तो दूसरे में अगर energy difference यहां देखोगे तो यह इस में अगर इस में दूसरे atom की बात कर रहा हूं मतलब एक atom तो possible एक atom में ground में एक ही electron जाकर वापस आ गया तो एक तो possible है तो इनके भी जो energy difference है वो देखो 13.6 और 1.5 तो यह जो energy difference आ गया delta e to हो आ जाएगा 12.2 12.1 12.1 electron volt मतलब यह हुआ अगर ground ही state से उपर गया होगा दूसरे atom में तो वापस आया तो 10.2 electron volt जो की possible है तो 12.1 electron volt तो इसका मतलब यह हुआ कि यह जो radiation है 12.1 electron volt यह भी energy यहां पर possible है मतलब यह हुआ और यह भी possible है तो यह और यह इसका मतलब यह हुआ कि ऐसा 2 atom में हो रहा होगा मतलब अब जो option अगर देखोगे तो 2 atom तो होंगे ही होंगे अब यह 1.9 possible है यह वाद में देखेंगे ठीक है मतलब यह option पहला वाला कभी सही नहीं हो सकता यह जो है वो गलत ही होगा एक atom से यह तीनों photon बाहर नहीं आ सकते यार तो 2 atom से तो आ रहा है तीसरा आप energy difference चेक करो तो अगर तीसरा अगर इसमें से आप check करते हो देखो अगर इसमें और इसमें difference निकालते हो इसमें तो यह जो है वो energy difference हमारे में option में है ही नहीं उस energy difference का photon क्योंकि अगर 14.6 और 8.5 से माइनस करोगे तो यह इसमें से कोई नहीं कर रहा है इसमें से energy level में से कोई मैच नहीं कर रहा लेकिन अगर में यहां से 8 मिश्च करता हूं देखो यह यहां से यहां से इन दोनों का energy का डिफरेंस निकालता हूं यह वाला इस में इनर्जी मतलब इलेक्टान यहां से गर यहां गया होगा एक्साइट होके तो यह जो एनर्जी डिफ्रेंस है वो देखो 3.4 में 1.5 माइनस करको 1.9 इलेक्टान बोल्ट आ जाता है इसका मतलब यह हुगा कि अभी ग्राउंड में तो नहीं आया ना तो यहां से Saat okay in equal to 3 में गया तो वापस यहां आया फिर यहां आना है तो दो पहले हो चुक है तो यह जो हो सकता है कि एक ही एक्टाम में हो रहा होगा यारत तो टीसरे अम में हो रहा हो गा क्योंकि इलेक्टान को आना तो ग्राउंड स्टेट में ना वाई इसका मतलब यह हुआ ती मिनिमम दो एटम पॉसिबल है या और यह प्रोसेस किसी तीसरे एटम में और आप तीन एटम हो गए कुल मिला के दो या तीन एटम पॉसिबिलीटी है पॉसिबिलीटी डिसकस करना था तो आइधर तू या थी एट मतलब दी अब